Good morning dear friends, कैसे हैं आप सब लोग? My self doctor Bakul Dev और आप देख रहे हैं अपना favourite Let's Crack NEET UG, your one stop solution for NEET. तो जल्दी जल्दी आ जाइए बेटा, हम लोग बस session स्टार्ट कर रहे हैं। और, अ, सबसे पहले जो सबसे ज़रूरी बात है वो ये कि एक तो ये दोनों टेलीग्राम चैनल्स आप लोग ज्वाइन कर लें, जिससे कि आपको सारे रेलेवेंट session के लिंक्स मिलते रहें और सारी की सारी जानकारी आपको उपलब्ध होती रहे। दूसरा, अनअकैडमी प्लस और आइकनिक, इन दोनों को आप सब्सक्राइब कीजिए। ये दोनों ही वंडरफुली क्राफ्टेड प्रोडक्ट्स हैं। इन पर live classes, weekly test, structured courses और अनलिमिटेड एक्सेस आप लोगों को मिलता है। और आइकनिक अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो इन सारी चीज़ों के अलावा आपको personal guidance, study planner, test analysis, expert guideline और साथ ही साथ प्रिंटेड स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल होता है। सब्सक्रिप्शन फी बहुत ही रीजनेबल है। आप देखेंगे अगर प्लस को सब्सक्राइब करते हैं आप एक साल के लिए तो two thousand eight hundred and eighty eight rupees per month के चार्जेस हैं, और अगर आइकनिक को सब्सक्राइब करते हैं एक साल के लिए तो four thousand eight hundred and seventy five rupees per month के चार्जेस हैं। इस कोड का इस्तेमाल ज़रूर करें, that is B देव, जिससे आपको टेन परसेंट स्कॉलरशिप भी मिले और आप मेरे पर्सनल मेंटोरशिप ग्रुप में भी इंक्लूड हो जाएं। कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस चाहिए तो इस नंबर पर कॉल कीजिए, that is eight one double zero eight double six triple six. Unique Unacademy intelligence quest, ये मंडे टू थर्सडे रोज शाम को सात बजे एक टॉपिक वाइज डीपीपी का प्रोसेस है, इस पर भी ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए। It is very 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 important. Ask a doubt feature के बारे में आपको पता ही है। Ask a doubt feature आपके लर्निंग एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। इस पर आप कोई भी डाउट पोस्ट करके उसका वीडियो सोल्यूशन आपको मिल जाएगा तुरंत। और, अ, अब इस पर एक नया फीचर और ऐड कर दिया गया है जिसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगा। दूसरा ये है कि अगर आप आइकनिक का सब्सक्रिप्शन छः महीने के लिए लेंगे तो भी आपको अब प्रिंटेड स्टडी मटेरियल आपके घर पे भिजवाया जाएगा। कुछ बैचेस हमारे स्टार्ट हुए हैं अभी, आप देखिए alpha leader batch twelfth Jan से, alpha achiever batch twelfth Jan से, निश्चय बैच सेवन्थ जैन से, most important ten thousand M C Qs fifth Jan से, रणनीति बैच पाँच तारीख से स्टार्ट हो चुका है, NEET टॉपर बैच पाँच से स्टार्ट हो चुका है। अनअकैडमी प्रोडिजी, इसमें सारे बच्चे ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए। इनवाइट कोड इस्तेमाल कीजिए बी देव। ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी से ये स्टार्ट होने वाला है, जिसमें बहुत अच्छी स्कॉलरशिप है, आपको अपने करंट स्टेटस का भी पता चलेगा। और ट्वेंटी थर्ड जनवरी, ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी, सिक्स फरवरी और थर्टीन फरवरी को आप लोगों के ये टेस्ट होने हैं, वो भी दोपहर दो बजे। तो इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखें। Ask a doubt अब वेब पर भी अवेलेबल है, मैं बता चुका हूँ। और आखिरी चीज़ ये कि, अ, neet ug Combat, जो कि वीकली सबसे बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट ऑर्गेनाइज होता है, इसमें ज़रूर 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 पार्टिसिपेट कीजिए, ठीक है। अ, इसमें आपको स्कॉलरशिप तो मिलेगी ही, साथ ही साथ आपको करंट स्टेटस भी अपना पता चलेगा। प्लस और आइकनिक में बहुत अच्छे आपको, अ, छूट भी मिलेगी।
और जो बच्चे आज पहली बार सेशन में हैं, जो मुझसे परिचित नहीं हैं, उन लोगों के लिए मैं बता दूं कि माई सेल्फ Dr. Bakul Dev, मैं जयपुर से हूं और मैं पिछले 16 वर्षों से मेडिकल एस्पिरेंट्स को biology पढ़ा रहा हूं और अब बहुत लंबे समय से आप लोगों के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं। Thousands of my students got selected in various reputed medical colleges all over the India और 6 बार ऐसा भी हुआ है जब मेरे स्टूडेंट्स ए आई आर वन लेकर के आए। आ जाइए आप लोग भी जल्दी जल्दी। और Anatomy of Flowering Plants हमारा पोर्शन चल रहा था, याद कीजिए, और उसमें हम यहाँ तक की चीज़ें पढ़ चुके थे। यहाँ तक कोई इशू है किसी को तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज फिर हम इससे आगे की तरफ मूव करेंगे। अ, हमने जनरल जो क्लासिफिकेशन था टिश्यूज़ का वो सारा पढ़ लिया था। अ, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू क्या होता है और परमानेंट टिश्यू क्या होता है। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में हमने तीन तरह के टिश्यू पढ़े, पढ़े थे, याद कीजिए, apical, then intercalary and then lateral. Apical में रूट एपिकल मेरिस्टेम और शूट एपिकल मेरिस्टेम दोनों हमने पढ़े थे। इंटरकैलरी मेरिस्टेम जिसके बारे में हमने पढ़ा था कि ग्रासेस में मिलता है, जिससे कि जो ग्रेजिंग एनिमल्स हैं, अ, उनसे, अ, जैसे जैसे वो ग्रेज करेंगे वैसे वैसे फिर से ग्रो करता चला जाएगा। और लास्ट हमने लेटरल मेरिस्टेम पढ़ा था। उसके बाद हम परमानेंट टिश्यूज़ पर आ गए थे। अ, उसमें हमने एक तो सिंपल टिश्यू पढ़े, एक कॉम्प्लेक्स टिश्यू। तो सिंपल टिश्यू में आप याद कीजिए पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा, तीन चीज़ें हमने डिस्कस की थी। और कॉम्प्लेक्स टिश्यू में आपका जाइलम और फ्लोएम। तो जाइलम हमने पढ़ना शुरू कर दिया था, जाइलम पैरेन्काइमा तक हम लोग पढ़ चुके थे। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर हैं बेटा सबको? एक बार जल्दी से रिस्पॉन्ड कर दो, please respond fast. Up to this point किसी बच्चे को कोई परेशानी नहीं है, एक बार जल्दी से मुझे रिस्पॉन्ड कर दो, फिर हम आगे की तरफ मूव करते हैं। रिस्पॉन्ड फास्ट, मैं आपके मैसेजेस ही देख रहा हूं, बिल्कुल। ओके डन, आगे चलिए। इन स्टेम द प्रोटोजाइलम, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि अभी मैं आपको बता रहा हूं कि प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम की पोजीशनिंग जो है इस पर अक्सर सवाल पूछे जाते हैं। यहां आपको दो डायग्राम्स दिखाई दे रहे हैं, दो इमेजेस दिखाई दे रहे हैं, एक डाइकॉट स्टेम, एक डाइकॉट रूट। डाइकॉट स्टेम को जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि डाइकॉट स्टेम में प्रोटोजाइलम तो होता है सेंटर की तरफ और मेटाजाइलम होता है पेरिफेरी की तरफ। प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ, ये देखिए जरा इसको, ये रहा प्रोटोजाइलम, ये रहा मेटाजाइलम। रूट में इसकी पोजीशनिंग बिल्कुल उल्टी हो जाती है। आप देखिए प्रोटोजाइलम पेरिफेरी पर आ जाता है और मेटाजाइलम सेंटर में आ जाता है। तो these are the basic differences in the positioning of proto and metaxylem in case of plants. ये याद रह जाएगा आप लोगों को। बोलो बेटा जरा जल्दी से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। In stem the protoxylem lies towards the centre and the metaxylem lies towards the periphery of the organ. This is primary xylem known as endarch. इसको एंडार्क कहते हैं। और अगर ये बाहर की तरफ होगा, अगर प्रोटोजाइलम आपका बाहर की तरफ होगा और मेटाजाइलम अंदर की तरफ होगा, तो this positioning is known as exarch and they both are very very important. इस पर कई बार सवाल पूछे गए। तो that is all about xylem. अब हम आते हैं फ्लोएम पर। देखिए, अ, जाइलम में हमने ये डिस्कस किया था कि xylem basically transport water as well as minerals, है ना। और ये जो वाटर और मिनरल का ट्रांसपोर्टेशन है जाइलम का, ये यूनिडायरेक्शनल होता है, माने कि रूट से ऊपर की तरफ मूव करेगा। फ्लोएम बेसिकली फोटोसिंथेट्स को ट्रांसपोर्ट करता है, यानी फोटोसिंथेसिस के जो प्रोडक्ट्स हैं, इनके अलावा मिनरल्स वगैरह को भी ट्रांसपोर्ट करता है, बट प्राइमरीली फोटोसिंथेट्स को ट्रांसपोर्ट करता है। और जब ये फोटोसिंथेट्स को ट्रांसपोर्ट करता है तो आपको ये याद रखना है कि इसका जो ट्रांस, अ, जो मूवमेंट है, it has to be bidirectional, या आप इसको मल्टी डायरेक्शनल भी कह सकते हैं, क्योंकि ये लीव्स से ऊपर की तरफ भी जाएगा, लीव्स से नीचे की तरफ भी जाएगा। जाइलम में जो ट्रांसपोर्टेशन का मैकेनिज्म है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, ठीक है। Phloem, it transport food material from the leaves to other parts, and in case of angiosperm the phloem is composed of sieve tube element, companion cell, phloem parenchyma and phloem fibers. आपने जाइलम पेरेन्काइमा, जाइलम फाइबर्स वगैरह पढ़े, वैसे फ्लोएम पेरेन्काइमा, फ्लोएम फाइबर्स हैं, और सीव ट्यूब एलिमेंट और कंपेनियन सेल इनके दो एडिशनल स्ट्रक्चर्स हैं। Gymnosperm has, uh, have albuminous cells and sieve cells. अब देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जिम्नोस्पर्म में सीव ट्यूब्स भी नहीं होते और कंपेनियन सेल्स भी नहीं होते। ये सवाल भी कई बार पूछा गया है कि जिम्नोस्पर्म में कौन से स्ट्रक्चर्स एग्जिस्ट नहीं करते। So sieve tubes and companion cells, they are all together absent in case of gymnosperms. Gymnosperm में जो भी ट्रांसपोर्टेशन होगा वो एल्ब्यूमिनस सेल और सीव सेल से होगा। अब जरा इस डायग्राम को देखिए ध्यान से, हैव अ लुक। तीन एलिमेंट इसके अंदर आपको साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं। ये आपको सीव ट्यूब एलिमेंट दिखाई दे रहा है, इसके बगल में आपको ये जो सेल दिख रहा है ये कंपेनियन सेल है। सीव ट्यूब एलिमेंट के पास अपना न्यूक्लियस नहीं होता, कंपेनियन सेल के पास अपना खुद का न्यूक्लियस होता है, और इसके बगल में आपको ये दिखाई दे रहा है फ्लोएम पेरेन्काइमा। ये तीन चीजें आपको इस डायग्राम में क्लियर कट दिखाई। सीव ट्यूब में आप देखिए कि नीचे की तरफ यहाँ एक प्लेट के जैसा स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम कहते हैं सीव प्लेट। और सीव प्लेट में आप देखिए छोटे-छोटे अपर्चर्स आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। ये छोटे-छोटे अपर्चर्स हैं, इनको सीव पोर्स या सीव अपर्चर्स कहा जाता है, और यहीं से होकर के ये ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस चलता है। अब इन सारे एलिमेंट्स का, सारे कंपोनेंट्स का अलग-अलग स्पेसिफाइड फंक्शन क्या है ये हम पढ़ते हैं एक-एक करके।
सबसे पहले sieve tube element, they are long tube like structures. ये सीव ट्यूब एलिमेंट दिख रहे हैं आपको। लॉन्गिट्यूडिनल अरेंजमेंट होता है और कंपेनियन सेल से ये एसोसिएटेड होते हैं। कंपेनियन सेल के बारे में आप लोगों को बता चुका हूं अभी that they are associated with the companion cells. Their end wall are perforated to form sieve plate. जैसा कि मैंने आपको बताया, ये आपको सीव प्लेट दिखाई दे रहा है जो परफोरेटेड होता है। A mature sieve element has a peripheral cytoplasm and large vacuole but lacks a nucleus, and that also is very important point. Sieve tube element में अपना खुद का न्यूक्लियस एग्जिस्ट नहीं करता। आ गई बात समझ में? The function of sieve tubes are controlled by nucleus of companion cell. इस पर भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई जब सीव ट्यूब एलिमेंट के पास अपना खुद का न्यूक्लियस नहीं है तो वो कंट्रोल कैसे करेंगे अपने पूरे के पूरे मैकेनिज्म को, पूरे के पूरे प्रोसेस को कंट्रोल किस मैकेनिज्म से करेंगे? तो आंसर क्या आ जाएगा इसका? कंपेनियन सेल का जो न्यूक्लियस है वही न्यूक्लियस इस पूरे के पूरे प्रोसेस को कंट्रोल करेगा। यहाँ इनकी जितनी भी एक्टिविटी होगी उनको कंट्रोल करने वाला होगा आपका nucleus of the companion cell. The first formed primary phloem और प्रोटोफ्लोएम कंसिस्ट ऑफ नैरो sieve tubes. शुरू में जो फ्लोएम बनेगा वो थोड़े सकरे होंगे, नैरो सीव ट्यूब्स होंगे, और बाद में जो बनेगा वो चौड़े होते चले जाएंगे, ब्रॉड होते चले जाएंगे। The later formed phloem और metaphloem has bigger sieve tubes. Sieve tube element का काम हो गया conduction of food material from the leaves. Leaves से फूड मटेरियल को कंडक्ट करेंगे प्लांट के अलग अलग पोर्शन तक। नीरज क्या नहीं समझ में आया बेटा? शिवम प्रिसाइजली क्या चीज समझ में नहीं आई ये बताइए मुझे, जिससे कि मैं उसी पर बातचीत करूं। हाँ लिखिए, बिल्कुल बिल्कुल लिख कर भेजिए। अब आते हैं कंपेनियन सेल पर। यहां आपको एक और डायग्राम दिख रहा है, ये सीव ट्यूब एलिमेंट दिख रहा है बीच में, यहां पर सीव प्लेट्स दिखाई दे रहे हैं, ये सेक्शनल व्यू है। इसके बगल में आपको ये वाले जो सेल दिखाई दे रहे हैं ये कंपेनियन सेल है, और इसके बगल में आपको फ्लोएम पेरेन्काइमा दिखाई दे रहा है। बेटा करेंगे उसको भी स्टार्ट करेंगे। Specialized parenchymatous cells closely associated with sieve tube elements. तो ये पेरेन्काइमेटस सेल है, ये याद रखना जरूरी है आपके लिए, very important that they are parenchymatous in nature. और पेरेन्काइमेटस सेल के फंक्शन क्या होते हैं ये आपको पहले बता चुका हूं, पढ़ा चुका हूं।
Sieve tube elements and companion cells are connected by pit fields present between their common longitudinal walls. ये इनका कॉमन लॉन्गिट्यूडिनल वॉल है, ये देखिए, ये इनका कॉमन लॉन्गिट्यूडिनल वॉल है जहां पर पिट फील्ड्स प्रेजेंट होते हैं और ये पिट फील्ड्स इनको आपस में कनेक्ट करते हैं। बेटा सीव ट्यूब तो आपने डायग्राम देखा नहीं, ये देखो सीव ट्यूब किसने पूछा ये, शिवम, एक बार ध्यान से देखो। आपको पता है कि ड्रेनेज पाइप्स जो होते हैं ना, अपने घरों में जो लगे होते हैं पाइप्स, ये वैसी ही चीज है sieve tube. Hollow pipe like structures हैं और एक पाइप से दूसरा पाइप कनेक्टेड है। एक पाइप जहां खत्म होगा वहां पर एक प्लेट के जैसा स्ट्रक्चर होगा जिसमें छोटे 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 अपर्चर्स होंगे, जिससे कि एक सीव ट्यूब से जो हमारा कंपोनेंट है, जो हमारा मटेरियल है, वो दूसरे, अ, सीव ट्यूब के अंदर इजीली एंटर कर सके। This is the only function. Clear? चलिए अब आगे मूव करते हैं। कंपेनियन सेल का फंक्शन भी पूछा जाता है, they maintain the pressure, pressure gradient in the sieve tube. ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है इनका। सीव ट्यूब में प्रेशर ग्रेडियंट को मेंटेन करने का काम आपके कंपेनियन सेल का होता है। दो बार इस पर क्वेश्चन, दो या तीन बार neet में प्रिसाइजली इस फंक्शन पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आप लोगों को इसको याद रखना है अच्छे से। अब आते हैं फ्लोएम पेरेन्काइमा पर। ये जो इधर ग्रीनिश कलर का स्ट्रक्चर दिख रहा है ना बेटा, ये सारा का सारा आपका फ्लोएम पेरेन्काइमा है। And this phloem parenchyma is made up of elongated tapering cylindrical cells which have dense cytoplasm and nucleus. Elongated tapering cell होते हैं जिनमें डेंस साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस दोनों एग्जिस्ट करते हैं। The cell wall is composed of cellulose and has pits through which plasmodesmatal connection exists between the cell. आप याद रखिए कि पैरेन्काइमेटस सेल जितने भी होते हैं, याद करो जब हम सिंपल टिश्यू पढ़ रहे थे और हमने तीन तरह के सिंपल टिश्यू लिखे थे, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा। तो मैंने आपको बताया था कि पैरेन्काइमा में वॉल जो है, सेल वॉल जो है वो कोलेजन का बना होता है और यूजुअली जो नेबरिंग सेल होते हैं उनके बीच में कनेक्शंस होते हैं जिनको हम कहते हैं plasmodesmatal connections, connections of plasmodesmata. अभी डिस्कस करेंगे नीरज, थोड़ा सा वेट करो, है ना, थोड़ा सा वेट करो। Phloem parenchyma is absent in most of the monocots, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ज्यादातर मोनोकॉट्स में फ्लोएम पेरेन्काइमा एग्जिस्ट ही नहीं करता।
इसका काम है फूड स्टोर करना और बाकी सब्सटेंसेस स्टोर करना, जैसे रेजिन है, लेटेक्स है, म्यूसिलेज है, ये जो मेटाबोलाइट्स होते हैं इनको स्टोर करने का काम आपका फ्लोएम पेरेन्काइमा का होता है। लास्ट कंपोनेंट आता है phloem fibres. These are made up of sclerenchymatous cell. अब स्क्लेरेन्काइमा याद कीजिए, स्क्लेरेन्काइमा के जो सेल होते हैं या जो स्क्लेरेन्काइमेटस टिश्यू होता है, प्राइमरीली उस टिश्यू का काम ही होता है केवल सपोर्ट करना। पेरेन्काइमेटस सेल के काम मैंने आपको क्या बताए थे? Photosynthesis, storage and secretion. Sclerenchyma और कॉलेनकाइमा दोनों के बेसिक फंक्शंस क्या थे? They provide support to the existing tissue और द नेबरिंग टिश्यू। प्राइमरी फ्लोएम में ये एब्सेंट होता है, लेकिन सेकेंडरी फ्लोएम में ये बनके तैयार हो जाता है। These are much elongated, unbranched and have pointed needle like apex. Cell wall इनके थिक होते हैं और मैच्योरिटी पर ये फाइबर जो होते हैं इनमें से प्रोटोप्लाज्म में खत्म हो जाता है। और इसका बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आता है आपके जूट के फाइबर, फ्लैक्स, हेम्प, जिनका कि हम कमर्शियल इस्तेमाल करते हैं जूट की रस्सी बनाने में या बाकी जो आइटम्स होते हैं स्ट्रिंग्स वगैरह बनाने में इनका, अ, इस्तेमाल किया जाता है। डन, क्लैरिटी है यहां तक? आगे चलिए। फ्लोएम फाइबर्स का काम वही है, mechanical support and protection to the soft tissues. अब यहां तक की कहानी आप लोगों को समझ में आ गई है या नहीं, मुझे इसका जवाब दीजिए पहले। Whether up to this point everything is absolutely clear to you और नॉट। अगर सारी चीजें यहां तक समझ में आ गई हैं तो फिर हम आगे की तरफ मूव करें। बोलिए, सभी बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे। डन। चलिए अब एक बार आइडिया ले लो हमने क्या-क्या पढ़ लिया है, जल्दी से इस चार्ट को देख लो। यहाँ तक की चीजें हम पढ़ चुके हैं। प्लांट टिश्यूज में मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट टिश्यू के बारे में हमने पढ़ा। मेरिस्टेमेटिक में एपिकल मेरिस्टेम, इंटरकैलरी मेरिस्टेम और लेटरल मेरिस्टेम हम डिस्कस कर चुके हैं। इसमें भी रूट एपिकल और शूट एपिकल मेरिस्टेम हमने पढ़ा, इंटरकैलरी और सेकेंडरी पढ़ा। परमानेंट में सिंपल और कॉम्प्लेक्स टिश्यू पढ़े। सिंपल में पेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा तीन चीजें पढ़ी और कॉम्प्लेक्स में आपका जाइलम और फ्लोएम, ये दो चीजें पढ़ी। यहां तक मेरे ख्याल से किसी बच्चे को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब हम इससे आगे मूव करेंगे और अब हम आ जाएंगे टिश्यू सिस्टम पर। टिश्यूज तो हमने पढ़ लिए, अब टिश्यू सिस्टम क्या चीज है इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए जी स्टार्ट करते हैं। Based on the structure and location tissue systems are of three types. अब ध्यान से सुनिएगा सारे बच्चे।
यही जो टिश्यूज हमने पढ़े हैं, यही टिश्यूज अपने स्पेसिफिक अरेंजमेंट के साथ में टिश्यू सिस्टम्स फॉर्म करते हैं। Epidermal tissue system, ground tissue system या फंडामेंटल टिश्यू सिस्टम, और तीसरा वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम। तीन तरीके के टिश्यू सिस्टम प्लांट्स में एग्जिस्ट करते हैं। I repeat, epidermal tissue system, ground tissue system and vascular tissue system. और अब इसके लिए जरा इस डायग्राम को देखिए एक बार सारे बच्चे। इस डायग्राम में जो भी ग्रीनिश पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है that is epidermal tissue system. ध्यान से देखिए, इसमें पेरीफेरी पर आपको जो भी दिख रहा है वो सारा ग्रीनिश टिश्यू सिस्टम दिख रहा है। एपिडर्मिस का तो मतलब यही हो गया ना कि बाहर वाला layer, the outer layer is known as epidermis, आप सारे बच्चे अच्छी तरीके से जानते हैं। तो ये आपका एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम है। और एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम के बाद ग्राउंड टिश्यू सिस्टम दिख रहा है। तो ग्राउंड टिश्यू सिस्टम ये जो कलर में आपको दिखाई दे रहा है, लाइट कलर में, ये सारा ग्राउंड टिश्यू सिस्टम है। और ब्लू कलर में आपको दिख रहा है वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम। ठीक है, वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम में आपके जाइलम और फ्लोएम के जो पिक्यूलियर अरेंजमेंट्स हैं, जिस तरीके से मूवमेंट होता है वाटर का, वो सारा का सारा इसमें आ गया है। तो अब एक एक करके हम इन सारे के सारे टिश्यू सिस्टम्स को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। Let us start with epidermal tissue system first. Epidermis आपके स्किन में भी होता है, आपको पता है, स्किन का बाहर वाला लेयर एपिडर्मिस, अंदर वाला लेयर डर्मिस कहलाता है। प्लांट्स में भी ऐसे ही एपिडर्मिस होता है। It forms the outermost covering of the whole plant body. किसी भी प्लांट का सबसे बाहर वाला कवर जो है that is known as epidermis. It comprises epidermal cell, stomata and epidermal appendages, जिनमें कि आपके ट्राइकोम्स भी आ गए और जिनमें आपके हेयर्स भी आ गए। इस डायग्राम को ध्यान से देखिए, यहां आपको एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम दिखाई दे रहा है, ये ग्राउंड टिश्यू सिस्टम दिखाई दे रहा है और अंदर की तरफ आपको वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम दिख। सीधी सी बात है, सबसे बाहर एपिडर्मिस, सबसे अंदर वैस्कुलर और उसके बीच का जितना भी हिस्सा है that is ground tissue system, as simple as that. नहीं नहीं, एपिथेलियम टर्म यूज नहीं होगा बेटा। ये कौन बोल रहा है? Shivam, no, epithelium term will not be used in case of plants. Plants में एपिथेलियम टर्म का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, ये आप लोग याद रखिए। एपिथेलियम तो भाई, एपिथेलियम तो एनिमल्स का टिश्यू है ना, epithelium, it belong to animals. Epidermis, it is the outermost layer of the primary plant body and epidermis is usually single layered. इसमें एक से ज्यादा लेयर सेल के एग्जिस्ट नहीं करते। ध्यान से देखिए जरा, ये हमने एक स्टेम को यहाँ से काटा, मान लीजिए, ये इसका सेक्शन देखा और सबसे बाहर वाला जो पोर्शन है उसको एनलार्ज किया। तो अब आप देखिए, ये तो आपको एपिडर्मिस के सेल दिखाई दे रहे हैं सारे के सारे, सिंगल लेयर दिख रहा है एपिडर्मिस का। इन सिंगल लेयर में सेल्स जो हैं इनके बाहर एक प्रोटेक्टिव लेयर भी दिखाई दे रहा है, और ये जो प्रोटेक्टिव लेयर है ये है आपका क्यूटिकल का, this is made up of cuticle. और इन एपिडर्मल सेल से देखो ये हेयर के जैसे स्ट्रक्चर्स इमर्ज आउट हो रहे हैं जिनको हम कहते हैं ट्राइकोम। एपिडर्मल सेल से ही ये छोटे-छोटे प्रोजेक्शंस ऊपर की तरफ डेवलप होते हैं जिनको हम कहते हैं ट्राइकोम्स। यहां आपको गार्ड सेल्स दिखाई दे रहे हैं, गार्ड सेल्स के बीच में ये स्पेस दिखाई दे रहा है, ये देखिए इधर से डायग्राम क्लियर हुआ ये थोड़ा बहुत। अब आगे चलिए। It is made up of elongated and compactly arranged parenchymatous cells with a small amount of cytoplasm lining the cell wall and a large vacuole. Normal जो पैरेन्काइमेटस सेल होता है वैसा ही पैरेन्काइमेटस सेल आपको एपिडर्मल टिश्यू में मिलेगा या एपिडर्मिस की सेल्स में मिलेगा, अलग से इसमें और कुछ कोई और चीज नहीं होगी। The outside of the epidermis is often covered with a waxy thick layer which is known as cuticle. It prevents the loss of water. Water के इवेपोरेशन को रोकने के लिए क्यूटिकल का एक लेयर मिलता है जो कि, अ, एक तरीके से वाटर कंजर्वेशन का काम करता है प्लांट्स में। रूट में ये एब्सेंट होगा क्यूटिकल, हमेशा याद रखिए इसको, क्योंकि रूट को तो एब्जॉर्ब करना है वाटर को, पूरे के पूरे वाटर को एब्जॉर्ब करना। अब आते हैं स्टोमेटा। इस डायग्राम को ध्यान से देखिए, आपको लगभग सारी चीजें इसी डायग्राम में क्लियर हो जाएंगी, लेकिन उससे पहले ये दो तीन चीजें मैं पढ़े देता हूं आपके लिए। These are the structures present in the epidermis of leaves, यानी कि स्टोमेटा मिलेंगे लेकिन प्लांट के कौन से हिस्से पर मिलेंगे बेटा? लीव्स पर। They regulate the transpiration and gaseous exchange. ये ट्रांसपिरेशन और गैसियस एक्सचेंज दोनों को आपस में कंट्रोल करेंगे, रेगुलेट करेंगे। Now have a look. अब थ्री डायमेंशन में इसको समझो, ये स्टोमेटा दिख रहा है आपको ओपनिंग, ये इसको कंट्रोल करने वाले गार्ड सेल दिख रहे हैं, ये गार्ड सेल दिख रहे हैं, ये गार्ड सेल दिख रहे हैं, इनके बीच का जो स्पेस है, इस बीच के स्पेस को हम क्या कह रहे हैं? स्टोमेटा। स्टोमेटा समझ में आया आपको? ये लीफ का सेक्शन दिखाई दे रहा है आपको, ये जो डायग्राम आपको यहां दिख रहा है, this is actually Saurabh, Neeraj बेटा वेट करो, अभी सारी चीजें बताएंगे, आने वाला है ना आगे वो मोनोकॉट डाइकॉट दोनों में अरेंजमेंट हम डिस्कस करेंगे। टिश्यू सिस्टम पूरा पढ़ लें, वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम में जब आएंगे तो वो सारा अरेंजमेंट आपको समझ में आ जाएगा। You have to wait for some time, है ना, थोड़ा सा इंतजार करो।
तो ये गार्ड सेल दिख रहे हैं, गार्ड सेल के बीच में आपको स्टोमेटा दिखाई दे रहा है। इस डायग्राम में कोई समस्या है? हालांकि ये डायग्राम बार-बार हमारे काम आएगा। ये देखो, ये आपका एपिडर्मल सेल दिख रहे हैं आपको सारे के सारे, ये ऊपर ट्राइकोम निकल रहे हैं, इसके बाद ये आपको मीजोफिल लेयर दिखाई दे रहे हैं, यहाँ क्यूटिकल का लेयर दिखाई दे रहा है, और ये अंदर की तरफ आपको जाइलम वगैरह दिखाई दे रहे हैं, वेस्कुलर टिश्यू जो दिखाई दे रहे हैं, जो कि ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं। डायग्रामेटिकली क्लियर है मामला सारा का सारा? डायग्रामेटिकली मामला सारा का सारा क्लियर है आप लोगों को या नहीं? चलिए अब जरा फंक्शंस देखिए इनके। Stomata is made up of two bean shaped cells which are known as guard cell. ये देखो, ये आपको गार्ड सेल दिखाई दे रहे हैं, एक गार्ड सेल ये रहा, एक गार्ड सेल ये रहा, ठीक है। अच्छा, ये गार्ड सेल का न्यूक्लियस है, ये इनका क्लोरोप्लास्ट है, ये इनकी वॉल है। अब आप देखो इस जगह पे तो स्टोमेटा क्लोज्ड है और इस जगह स्टोमेटा ओपन है। कहने का मतलब ये पूरी तरीके से अंदर जब इसकी वॉल इन्वेजिनेट हो जाएगी तो आई शेप्ड ओपनिंग एक डेवलप हो जाएगी दो गार्ड सेल्स के बीच में, जिसको हम क्या कहते हैं, stomata. In grasses the guard cells are dumbbell shaped. Grasses में ये डम्बल शेप्ड होते हैं, ये भी, इस पर भी क्वेश्चन पूछा गया है साहब, इसी लैंग्वेज में, इसी भाषा में आपसे प्रश्न पूछा गया है कि ये कैसे होते हैं। The outer wall of guard cells, that is away from stomatal opening, are thin and the inner walls are highly thick. इस पर भी सवाल पूछा गया है। जो बाहर वाला लेयर है गार्ड सेल का, ये वाला, ये तो होता है थिन, और अंदर वाला, सॉरी, बाहर वाला जो लेयर है गार्ड सेल का, ये तो होता है आपका थिन, और अंदर वाला जो लेयर होता है वो होता है थिक। ये बाहर वाला लेयर है, ये होता है थिन, और अंदर वाला जो लेयर आपको दिखाई दे रहा है ये होता है थिक, ठीक है। इनको कवर करने वाले ये जो सेल दिखाई दे रहे हैं गार्ड सेल के चारों तरफ, इनको हम कहते हैं सब्सिडरी सेल। अब बाहर वाला थिन है और अंदर वाला थिक है, ये पिक्यूलियर, अ, जो पोजीशनिंग है या जो पिक्यूलियर अरेंजमेंट है, that is quite helpful in the process of opening as well as closing of the stomata. Stomata के ओपन और क्लोज होने में इसका बहुत बड़ा रोल होता है। The guard cell possess chloroplast and regulate the opening and closing of the stomata. Guard cell chloroplast भी पजेस करते हैं और स्टोमेटा की ओपनिंग और क्लोजिंग को भी रेगुलेट करते हैं। आगे चलिए, नहीं, बफरिंग तो नहीं हो रही बेटा, यहाँ से तो ट्रांसमिशन प्रॉपर चल रहा है, there is no buffering. Sometimes a few epidermal cell in the vicinity of the guard cell become specialized in their shape and size and they are known as subsidiary cells. ये वाले सेल सब्सिडरी सेल दिखाई दे रहे हैं आपको, ये वाले सेल सब्सिडरी सेल दिखाई दे रहे हैं आपको, ये वाले सेल सब्सिडरी सेल दिखाई दे रहे हैं। ग्रासेस में पिक्यूलियरली प्रिसाइजली आपको याद रखना है कि ये डम्बल शेप। आगे चलिए, The stomatal aperture, guard cell and the surrounding subsidiary cells are together called stomatal apparatus. ये सब मिलकर एक apparatus बनाते हैं और इस apparatus का नाम है स्टोमेटल apparatus. ठीक है, अब इस डायग्राम को आप देखोगे तो आपको क्लोज और ओपन स्टोमेटा जो है दोनों अच्छे से समझ में आ जाएंगे। देखो जरा ध्यान से, ये आपको गार्ड सेल दिखाई दे रहे हैं, ये गार्ड सेल अभी स्वॉलन है, यहाँ किसी तरह का कोई अपर्चर आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है और यहाँ ये ओपन हो गया। अब ओपन कब होंगे स्टोमेटा, ये कौन बताएगा, बोलो जरा। ये डायग्राम क्लियर हो रहा है कि नहीं अच्छे से, पहले तो ये बताओ। और अब मुझे ये कौन बताएगा, किसी बच्चे ने पूछा है नीरज ने कि ओपनिंग और क्लोजिंग कब होती है। तो भाई स्टोमेटा का काम क्या है basically, what they do, what function do they perform, कौन सा काम करते हैं ये, उसी के अकॉर्डिंग आपको ये पता चलेगा कि ये ओपन कब होते हैं कब क्लोज होते हैं। कौन बच्चा बताएगा, प्लीज रिस्पॉन्ड, जल्दी से रिस्पॉन्ड करो बेटा, जल्दी से जल्दी से रिस्पॉन्ड करो। शाबाश, मैं मैसेजेस ही देख रहा हूं आपकी, चिंता ना कीजिए। बिल्कुल, हम्म, gaseous exchange, very good, transpiration, gaseous exchange. आइए अब जरा एपिडर्मल अपेंडेजेस पे आते हैं। अभी आप जब इस डायग्राम को देखेंगे तो आपको सारे अपेंडेजेस एक ही बार में अच्छे से समझ में आ जाएंगे। Have a look, ये थ्री डायमेंशनल डायग्राम आपको दिख रहा है। एक बार पहले तो इसको देखो, देखो ये बाहर की तरफ आपको दिख रहा है एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम, अंदर जाइलम और फ्लोएम वाला आपको दिख रहा है वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम, और ये आपको ग्राउंड टिश्यू सिस्टम दिखाई दे रहा है ना। तीन तरीके के टिश्यू सिस्टम आपको क्लियरली दिख रहे हैं। अब इस पोर्शन को आप थोड़ा सा एनलार्ज करेंगे तो ये ऐसा दिखाई देगा। अब देखो ये एपिडर्मल सेल है और एपिडर्मल सेल से ही ये प्रोजेक्शंस निकल रहे हैं। इन प्रोजेक्शंस को हम क्या कहते हैं? Root hairs. तो इस डायग्राम को देखते ही आपको ये क्लियर हो जाना चाहिए सारे बच्चों को that root hairs are always unicellular, क्योंकि एक ही सेल के प्रोजेक्शन से वो डेवलप हुए। इस पर न जाने कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया है whether root hairs are unicellular और दे आर, uh, मल्टीसेल्यूलर। तो इस डायग्राम से क्लियर हो गया है आपको सारे बच्चों को कि रूट हेयर्स यूनिसेल्यूलर होते हैं। रूट हेयर्स का फंक्शन क्या होता है? ये एब्जॉर्प्टिव सरफेस एरिया को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, जिससे कि वाटर और मिनरल का एफिशिएंट एब्जॉर्प्शन किया जा सके सॉइल से। ठीक है, डायग्राम क्लियर है बेटा? The cells of epidermis bear a number of hairs. Root hairs are unicellular elongations of the epidermal cell and they help to absorb water and mineral. <laughs> Neeraj, मेरी बात सुनो बेटा, क्या है कि हम जब चीजों को पढ़ते हैं तो एक सीक्वेंस में पढ़ते हैं। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं? अभी हम एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम पढ़ रहे हैं। तो जब हम एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम पढ़ रहे हैं तो हम कैम्बियम के बारे में नहीं पढ़ेंगे, ठीक। जब हम वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम पढ़ेंगे तो हम कैम्बियम के बारे में डिस्कस करेंगे। उस वक्त आप कैम्बियम के बारे में पूछिएगा अगर आपको समझ में ना आए। अब एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम पढ़ रहे हैं, गार्ड सेल पढ़ रहे हैं, सब्सिडरी सेल पढ़ रहे हैं, स्टोमेटा पढ़ रहे हैं और आप मुझसे पूछ रहे हैं कैम्बियम के बारे में, या फिर आप प्रोटो और मेटाजाइलम का लोकेशन पूछ रहे हैं, तो पहले यहां कॉन्सेंट्रेट करो, वो भी आ जाएगा, छूटेगा कुछ भी नहीं। एवरीथिंग विल बी क्लियर्ड, सारी चीजें क्लियर की जाएंगी, चिंतित मत होइए। और वाटर ट्रांसपोर्टेशन का मैकेनिज्म तो इस चैप्टर में हम बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, वो हम प्लांट फिजियोलॉजी में डिस्कस करेंगे, नॉट हियर। अब आते हैं ट्राइकोम्स पर। Trichomes are epidermal hairs on stem, यानी कि रूट हेयर रूट्स पर होते हैं, और अगर वैसा ही कोई स्ट्रक्चर स्टेम पर अपीयर हो जाए तो उसे हम क्या कहेंगे? Trichome. They are usually multicellular, branched और unbranched and soft and stiff. अब ट्राइकोम आपके मल्टीसेल्यूलर भी हो सकते हैं, ब्रांच्ड भी हो सकते हैं, अनब्रांच्ड भी हो सकते हैं, सॉफ्ट भी हो सकते हैं, स्टिफ भी हो सकते हैं, यानी कि सारी पॉसिबिलिटीज उनमें एग्जिस्ट करती हैं। ट्राइकोम का एक और स्ट्रक्चर मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले दिखाया था, जिससे आपको थोड़ा और समझ में आएगा। ये देखो, यहां आपको दिखाई देगा, ये मल्टी सेल्यूलर ट्राइकोम दिख रहा है, देखो, हैव अ लुक।
This is a multicellular trichome. दिख रहा है आप लोगों को मल्टी सेल्यूलर ट्राइकोम? क्लियर। तो रूट हेयर तो हमेशा यूनिसेल्यूलर होंगे, लेकिन ट्राइकोम आपके मल्टी सेल्यूलर भी हो सकते हैं। They may be secretory and they help to prevent water loss due to trans-, transpiration. Epidermal tissue system में किसी बच्चे को कोई परेशानी है तो पूछ लो, फिर हम दूसरे टिश्यू सिस्टम की तरफ मूव करते हैं, that is our ground tissue system. So you may ask if you have any issue. कोई भी प्रॉब्लम हो किसी बच्चे को तो वो पूछ सकता है। बोलो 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 बोलो, रिस्पॉन्ड करो। सब्सिडरी सेल, गार्ड सेल के चारों तरफ के जो सेल होते हैं वो कई बार स्पेशलाइज्ड हो जाते हैं। Many a times the cells around guard cell are specialized and these specialized cells are known as subsidiary cells. इनको सब्सिडरी सेल्स कहा जाता है, ठीक है ना। क्यूटिकल तो वैक्सी लेयर होता है जो कि वाटर के इवेपोरेशन को प्रिवेंट करता है, रोकता है। एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम में इतनी ही चीजें हैं, इसके अलावा इसके बाहर से एक भी प्रश्न आपसे नहीं पूछा जाएगा, ये आप 100% श्योरिटी के साथ मान करके चलें, कंफर्म रहें, कॉन्फिडेंट रहें, इससे बाहर आपसे कुछ नहीं पूछा। अब आगे चलते हैं ग्राउंड टिश्यू सिस्टम में। All tissues except epidermis and vascular bundle constitute the ground tissue. भाई बाहर तो एपिडर्मिस का कवर हो गया और सेंटर में से आपका जाइलम और फ्लोएम पास आउट हो रहा है, तो बाहर वाला लेयर छोड़ दो, अंदर जहां से जाइलम और फ्लोएम पास आउट हो रहा है जाइलम और फ्लोएम को छोड़ दो, उसके अलावा जो भी कुछ प्लांट में है that is ground tissue system. I repeat, all tissues except epidermis and vascular bundle constitute the ground tissue. और इसमें यूजुअली सिंपल टिश्यूज इन्वॉल्व होते हैं जो हम पहले पढ़ चुके हैं, तीन तरीके के, parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. Pranav बेटा बता चुका हूं, है ना, स्टार्ट हो जाएगी।
Parenchymatous cells are present in cortex, pericyte, pith and medullary rays in the primary stem and the roots. Parenchymatous cell कहां कहां होते हैं ये देखो जरा, ये आपको लीफ का सेक्शन दिख रहा है, इसमें जो मीजोफिल वाले सेल दिख रहे हैं ये सारे के सारे, ये सारे सेल कैसे हैं बेटा? They all are parenchymatous cells. Epidermis के ये जो सेल आपको दिखाई दे रहे हैं ये तो एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम में आ गए, but all these cells are parenchymatous cells. In leaves, the ground tissue consists of thin-walled chloroplast containing cells and is known as mesophyll. यानी कि बाकी जगहों पर तो ग्राउंड टिश्यू सिस्टम कहलाएगा, लीव्स में यानी पत्तियों में जहां पर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है, प्रिसाइजली वहां पर, प्रिसाइजली वहां पर हम इसे क्या कहेंगे, क्या नाम रखेंगे इसका? मीजोफिल। तो ये एक स्पेशलाइज्ड टर्मिनोलॉजी है मीजोफिल, जो केवल लीव्स के फॉर्म में काम आएगा। सौरभ कह रहे हैं ट्राइकोम्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? देखो बेटा, रूट हेयर तो होते हैं रूट्स पर, और अगर स्टेम पर, लीव्स पर उनसे मिलते जुलते प्रोजेक्शंस अपीयर होंगे तो उनको हम हेयर्स टर्म यूज नहीं करेंगे उनके लिए, उनके लिए हम क्या टर्म यूज करेंगे? ट्राइकोम। ठीक है, आगे चलिए। It consist of complex tissues that is xylem and phloem. Vascular tissue system में आ गए हैं अब हम, एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम भी हो गया, ग्राउंड टिश्यू सिस्टम भी हो गया, अभी आ गए हैं हम लोग वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम। तो वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम में जाइलम और फ्लोएम एग्जिस्ट करेंगे। जाइलम और phloem collectively they will constitute vascular bundles. Collectively they will constitute the vascular bundles. आ जाओ। Based on the presence or absence of cambium, vascular bundles are of two type, that is open or closed. अब कैम्बियम प्रेजेंट है या कैम्बियम प्रेजेंट नहीं है, इस बेस पर वैस्कुलर बंडल के दो कैटेगरीज हैं, दो टाइप हैं, one is open, another is closed. पहले यहां पर देखिए, नजर डालिए जरा, ये आपको पूरा वैस्कुलर बंडल दिख रहा है, ठीक है। ये छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स जो दिख रहे हैं they are exactly vascular bundles. In vascular bundle में अंदर की तरफ ये जो पिंक कलर का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है बेटा, ये तो है आपका जाइलम, और यहां जो आपका ये बाहर की तरफ जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ये है आपका फ्लोएम, करेक्ट। जाइलम और फ्लोएम के बीच में ये जो एक प्लेट के जैसा स्ट्रक्चर अपीयर हो रहा है इसको हम कहते हैं प्रोकैम्बियम।
डन। और इस एक वेस्कुलर बंडल और दूसरे वेस्कुलर बंडल के बीच में यहां इंटरफेसिकुलर पेरेन्काइमा भी एग्जिस्ट करता है। तो एक वेस्कुलर बंडल में आपका जाइलम भी है, फ्लोएम भी है, और ये आपका प्रोकैम्बियम अगर इसके अंदर दिखाई देगा तो प्रोकैम्बियम दिखाई देने की वजह से इसको हम क्या कह देंगे, अगर कैम्बियम प्रेजेंट होगा तो then it is open, otherwise it is closed. अब आगे आइए, open type, in this cambium is present between phloem and xylem. Xylem और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम होता है। So vascular bundles can form secondary xylem and phloem tissue, for example dicotyledonous stem. अब ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरा ध्यान से पढ़िए। ओपन टाइप में कैम्बियम प्रेजेंट होता है फ्लोएम और जाइलम के बीच में, तो इस वजह से वेस्कुलर बंडल सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम फॉर्म कर सकते हैं। कैम्बियम की प्रेजेंस की वजह से ही सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम का बनना पॉसिबल हो पाता है, अदरवाइज वो बनेंगे नहीं। ठीक है, यहां देखिए जरा, हैव अ लुक, ये क्लोज्ड वेस्कुलर बंडल दिखाई दे रहा है। एक ही बार में डायग्राम देखते ही क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाएगा आपको। ये फ्लोएम दिख रहा है, ये जाइलम, और इनके बीच में आपको किसी भी तरह का कैम्बियम दिखाई नहीं दे रहा। तो ये वेस्कुलर बंडल क्या कहलाया, क्लोज्ड। क्लोज्ड वेस्कुलर बंडल का सीधा सा मतलब हो गया जाइलम फ्लोएम, कैम्बियम एग्जिस्ट नहीं करेगा। ओपन वेस्कुलर बंडल में आपका फ्लोएम और जाइलम के बीच में कैम्बियम दिखाई देगा, ठीक। और अगर कैम्बियम प्रेजेंट होगा तो फिर आपका सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम बन सकता है, अदरवाइज नहीं बनेगा। Cambium is absent, hence they do not form secondary tissues. तो मोनोकॉटिलेडन्स जितने भी होते हैं उनमें वेस्कुलर बंडल कैसे होते हैं बेटा, क्लोज्ड। याद कर लो इसको। मोनोकॉट्स में वेस्कुलर बंडल कैसे होते हैं, क्लोज्ड। और अगर वेस्कुलर बंडल क्लोज्ड होंगे इसका मतलब क्या नहीं है, कैम्बियम। कैम्बियम नहीं है इसका मतलब क्या नहीं बनेंगे, secondary xylem as well as secondary phloem, as simple as that. ये कौन है बेटा, इनवर्टिब्रेट वर्टिब्रेट कहां से ले आए बेटा प्ला-, प्लांट्स में? <laughs> प्लांट्स में आपने कभी सुना है इनवर्टिब्रेट वर्टिब्रेट? ये टर्म्स एनिमल्स के लिए होते हैं बेटा। प्लांट्स में कहां से इनवर्टिब्रेट वर्टिब्रेट आएंगे? वर्टिब्रल, वर्टिब्रेट टर्म कहां से डिराइव हुआ है? Vertebrate term is derived from vertebral column. वो वर्टिब्रल कॉलम से डिराइव होता है, तो वर्टिब्रल कॉलम है तो वर्टिब्रेट कहलाएगा, नहीं है तो इनवर्टिब्रेट कहलाएगा। प्लांट्स में कहां से ये टर्म्स आ जाएंगे, कैसी बातें करते हो? चलो, based on the arrangement of xylem and phloem vascular bundle are of two types. अब जाइलम और फ्लोएम का अरेंजमेंट कैसा होगा, इस बात को ध्यान से सुनिएगा सारे बच्चे। यहीं पर आकर के आपको कंफ्यूजन होता है, यहीं पर आकर आप सबसे ज्यादा परेशान होते हैं, तो इसको ठीक से समझ लीजिएगा।
एक तो रेडियल अरेंजमेंट होता है जिसमें जाइलम और फ्लोएम का अरेंजमेंट ऑल्टरनेट मैनर में होता है, अलग-अलग रेडियस पर। याद रहे, जाइलम और फ्लोएम ऑल्टरनेटिवली अरेंज्ड होंगे और अलग-अलग रेडियस पर। ये देखो, ये आपको जाइलम दिखाई दे रहा है, तो जाइलम इस रेडियस पर है, इस रेडियस पर है, इस रेडियस पर है, इस रेडियस पर। ये फ्लोएम दिख रहा है, फ्लोएम इस रेडियस पर है, ऑल्टरनेटिवली प्रेजेंट है, रेडियस भी इनके सेपरेट है, याद रखिए। और ये किसमें मिलता है आपका? This actually exist in case of roots, यानी रूट्स में अरेंजमेंट कैसा होगा? Radial. I am repeating it again, xylem and phloem alternatively present होंगे, अलग-अलग रेडियस पर प्रेजेंट होंगे। अब जरा इसको देखो, दूसरा आता है कॉन्जॉइंट, पहले इसको पढ़ लो फिर डायग्राम देखो। Xylem and phloem are situated at the same radius of vascular bundle and they are seen, seen in stem as well as leaves. अब आप देखो जाइलम और फ्लोएम एक साथ दिख रहे हैं आपको, ये फ्लोएम दिख रहा है, ये जाइलम एक ही रेडियस पर अवेलेबल है, एक ही रेडियस पर अवेलेबल है। इनमें दो कैटेगरीज हो सकती हैं, they can be open, they can be closed. जैसा कि अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, अगर इनके बीच में कैम्बियम प्रेजेंट होगा in that case they will be open, otherwise they will be closed. Conjoint vascular bundles usually have phloem located only at the outer side of the xylem. तो फ्लोएम यूजुअली बाहर की तरफ होगा, जाइलम यूजुअली अंदर की तरफ होगा, ये अरेंजमेंट इनका एग्जिस्ट करेगा। वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम अच्छे से समझ में आ गया है या नहीं? जल्दी से रिस्पॉन्ड करो बेटा। वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम सारे बच्चों को अच्छे से क्लियर हो गया है या नहीं? प्लीज रिस्पॉन्ड, मैं मैसेजेस ही देख रहा हूं आपके, उसके बाद हम आगे मूव करेंगे। अगर टिश्यू सिस्टम सारे के सारे अच्छे से समझ में आ गए हैं, now we can move to anatomy of dicot and monocot plant. तो डाइकॉट और मोनोकॉट के अंदर जो डिफरेंसेस होंगे वो अब यहां से आपको समझ में आना शुरू, ठीक है ना? सारे बच्चे रिस्पॉन्ड कर दो एक बार, डन। यहां तक सारी चीजें क्लियर हो गई हैं या नहीं? कोई परेशानी तो नहीं है किसी को, कोई दिक्कत तो नहीं है? आगे मूव करें, बोलो जरा जल्दी से।
अच्छा बेटा, आप लोगों ने कल, अ, प्रोडिजी, अ, प्रोडिजी नहीं, कल, अ, Unacademy Combat में अपीयर हुए थे कि नहीं? बोलो बोलो बोलो। डन। अरे बेटा क्लोज्ड क्यों होगा नीरज? अगर कैम्बियम नहीं होगा तो वो क्लोज होगा, अगर कैम्बियम प्रेजेंट होगा तो वो ओपन होगा। सीधी सी बात है, उसमें कोई ज्यादा सोचने की जरूरत है ही नहीं। If cambium is present it will be open, if cambium is absent it will be closed, as simple as that. बोलो। तो कैम्बियम की प्रेजेंस एब्सेंस पर ही ये सारी की सारी चीज डिपेंड करेगी, ठीक है। अब एनाटॉमी, सॉरी, एनाटॉमी ऑफ डाइकॉट एंड मोनोकॉट। तो डाइकॉट का रूट, मोनोकॉट का रूट, डाइकॉट का स्टेम, मोनोकॉट का स्टेम, डाइकॉट का लीफ, मोनोकॉट का लीफ। ये पोर्शन आप लोगों का इस चैप्टर के अंदर अभी बच गया है, बचा हुआ रह गया है, इसको हम डिस्कस करेंगे अब हमारे कल वाले लेक्चर में। That is all for today, ठीक है। आज के लिए इतना ही। ये सारी की सारी चीजें जो आप देख रहे हैं ना अभी, एपिडर्मिस है, कॉर्टेक्स है, एंडोडर्मिस है, स्टील है, ये सारी की सारी चीजें, पिथ क्या होता है, पिथ की लोकेशन क्या है, है ना, पेरीफेरी पर जाइलम क्यों है या पेरीफेरी पर प्रोटोजाइलम पेरीफेरी पर है कि प्रोटोजाइलम सेंटर में है, मोनोकॉट की रूट में क्या होता है, डाइकॉट की रूट में क्या होता है, इसकी भी एक छोटी सी, थोड़ा सा हम इसको इजी वे में समझने की कोशिश करेंगे जिससे कि कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाए और दूसरा आपको रटना नहीं पड़े इनको, है ना। एग्जाम में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन इस, इसी चीज़ में होता है कि मोनोकॉट रूट में क्या है, डाइकॉट रूट में क्या है, मोनोकॉट स्टेम में क्या है, डाइकॉट स्टेम के अंदर क्या है। तो इनको हम थोड़ा सा ईजी करके समझने की कोशिश करेंगे। आज के लिए, अभी के लिए इतना ही। That is all for today. Good bye and good day to all of you. कल मुलाकात होती है ठीक नौ बजे, तब तक के लिए good bye and good day to all.